राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल नितिन देओल में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे विश्व की सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली सात किस्मों के बारे में। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर सात ऐसी किस्मों के बारे में बताऊंगा जो न केवल भारत के अंदर बाकी विदेशों में भी इन किस्मों ने बहुत ही शानदार तरीके से अच्छा उत्पादन निकाल करके दिया है। बहुत ही शानदार तरह की किस्में और इन किस्मों का चयन लगभग लगभग सभी किसान भाई अपने खेतों के अंदर करते हैं। ये जो सात किस्में हैं, इनमें से किसी न किसी एक किस्म का चयन आप अपने खेत के अंदर सौ प्रतिशत इस वर्ष करने वाले हैं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो वीडियो को पूरा देखें और सातों में से एक किस्म का चयन आप इस वर्ष अपने खेत के अंदर अवश्य करेंगे। और आप में से जिन किसान भाइयों ने पिछले वर्ष या गत वर्ष किसी भी किस्म का चयन किया है, आपको कैसा उत्पादन देखने को मिला है, आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। किसान भाइयों, वैरायटियों को बताने के बारे में, किस्मों को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप किसी भी गेहूं की किस्म का, किसी भी अच्छी वैरायटी का चयन करते हैं तो बीज को उपचारित ज़रूर करें। और बीज को उपचारित करने के बाद किसान भाइयों कोशिश करें कि जो भी बीज आप किसान भाइयों ले रहे हैं वो बीज बिल्कुल नया हो, क्योंकि जो पुराना बीज हमारा घर का रखा हुआ होता है उसके जो दाने होते हैं वो सभी दाने किसान भाइयों अच्छी तरीके से अंकुरण नहीं कर पाते। तो नया बीज लें और शोधित करने के बाद ही उसकी बुआई किसान भाइयों आपको करनी चाहिए। बात कर लेते हैं पहली वैरायटी की। तो जो पहली वैरायटी है किसान भाइयों वो है हमारी एच आई छियासी तिरसठ। एच आई छियासी तिरसठ एक बहुत ही शानदार और अच्छी वैरायटी है। इस वैरायटी ने किसान भाइयों लगभग 27 से लेकर 30 कुंटल प्रति एकड़ तक की पैदावार किसान भाइयों को निकाल करके दिए। इसके जो पौधे की लंबाई है वो 90 से लेकर पचानवे सेंटीमीटर के आसपास रहती है और ये रोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशील किस्म है। इसके अंदर रोग आपको काफ़ी कम देखने को मिलेंगे और टिलरिंग भी किसान भाइयों ये वैरायटी काफ़ी अच्छी निकाल करके देती है। बात करते हैं दूसरी वैरायटी की। तो दूसरी वैरायटी है किसान भाइयों हमारी कर्ण वंदना डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी। ये किस्म भी किसान भाइयों बहुत ही शानदार है और इसका जो उत्पादन है वो भी आपको 27 से लेके 30 कुंटल प्रति एकड़ तक की पैदावार ये किस्म भी निकाल करके दे देती है। लेकिन ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि आप हल्की माड़ी मेहनत करेंगे, इसके अंदर खाद पानी आप समय से नहीं लगाएंगे तो तब भी ये इतना अच्छा उत्पादन निकाल करके देगी। यदि आप समय रहते अच्छी तरीके से सिंचाई करते हैं, खादों का ध्यान रखते हैं, अपने खेत की, खेत की और अपने फसल की ध्यान रखते हैं, तभी किसान भाइयों इतना अच्छा उत्पादन ये आपको निकाल करके दे पाएगी। बात करते हैं तीसरी वैरायटी की। तो तीसरी वैरायटी है हमारी श्री राम की सुपर दो सौ बहत्तर। ये भी किसान भाइयों बहुत ही उन्नतशील और शानदार वैरायटी है। इस वैरायटी ने भी किसान भाइयों को 26 से लेके 28 कुंटल प्रति एकड़ तक की पैदावार इस वैरायटी ने भी निकाल करके दी है। इसकी भी हाइट ज़्यादा नहीं बढ़ती है और ज़्यादा हाइट का पौधा ना होने के कारण किसान भाइयों ये भी शानदार पैदावार आपको निकाल करके दे सकती है। टिलरिंग की बात करी जाए तो एक एक पौधे से ये भी आपको 10 से लेके 12 कल्ले बड़े आसानी के साथ निकाल करके दे सकती है। तो आप श्री राम सुपर दो का चयन भी कर सकते हैं और एक अच्छी पैदावार निकाल सकते हैं। बात करते हैं अपनी चौथी किस्म की। तो चौथी किस्म है किसान भाइयों हमारी पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास। तो पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास ये भी एक बहुत ही उन्नतशील और शानदार वैरायटी है। यदि मैं इसके उत्पादन की बात करूं तो ये भी आपको 26 से लेकर 30 कुंटल प्रति एकड़ तक की पैदावार किसान भाइयों निकाल करके दे सकती है। इस किस्म के अंदर भी रोग काफ़ी कम लगते हैं और कम रोग लगने के कारण ये आपको अच्छा उत्पादन निकाल करके दे सकती है। यदि मैं रोगों रोग की बात मैं बता चुका हूँ आपको, अब किसान में बात कर लेते हैं टिलरिंग की। तो इसके अंदर भी टिलरिंग आपको 10 से लेके 12 कर ले, ये जो हमारी फसल है, ये जो हमारी वैरायटी है पी वी डब्ल्यू पाँच सौ पचास, ये भी आपको 10 से लेके 12 कर ले बड़े आसानी के साथ निकाल करके दे देती है। बात करते हैं अपनी पाँचवीं किस्म की। तो पाँचवीं किस्म है किसान भाइयों एच डी तीस छियासी। एच डी तीस छियासी किसान भाइयों की काफ़ी फेवरेट किस्म है और बहुत सारे किसान भाइयों ने इसका चयन भी किया है। मैं समझता हूं कि जितने किसान भाई इस वीडियो को इस समय पर देख रहे हैं, लगभग लगभग सभी किसान भाइयों ने एच डी तीस छियासी का उपयोग करके देखा होगा और इसने उत्पादन बहुत ही बम्पर तरीके से किसान भाइयों को निकाल करके दिया है। टिलरिंग के मामले में भी ये किसान भाई पीछे नहीं है, लगभग 10 से लेके 12 कल्ले एक एक दाने से इसके निकल करके मिलते हैं और रोगों के प्रति भी ये काफ़ी ज़्यादा सहनशील किस्म किसान भाइयों रहती है। बात करते हैं छठी किस्म की। तो छठी किस्म है हमारी श्री राम की सुपर 303। ये भी एक बहुत ही शानदार और अच्छी वैरायटी है। किसान भाइयों को इस वैरायटी ने भी काफ़ी ज़्यादा खुश रखा है और बहुत ही शानदार पैदावार ये वैरायटी भी किसान भाइयों को निकाल करके दे देती है। तो किसान भाई इस वैरायटी का चयन भी कर सकते हैं और इस वैरायटी का चयन करने के बाद किसान भाई जो हैं अच्छी पैदावार निकाल सकते हैं। तो ये भी एक उन्नतशील वैरायटी है मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों के लिए। बात करते हैं किसान भाइयों सातवीं वैरायटी की। तो सातवीं वैरायटी है हमारी एच डी उनतीस सड़सठ। तो एच डी उनतीस सड़सठ जो है ये भी एक बहुत ही बेहतर और शानदार वैरायटी, शानदार किस्म है, जिसका जो उत्पादन है किसान भाइयों ने काफ़ी लंबे समय से लिया है। यानी कि एच डी उनतीस सड़सठ को किसान भाई लगभग पिछले पाँच से लेकर छः सालों से उपयोग करते हुए आ रहे हैं और काफ़ी अच्छी पैदावार इस वैरायटी ने भी किसान भाइयों को निकाल करके दी है और इससे किसान भाई काफ़ी ज़्यादा खुश भी हैं। तो ये सात वैरायटियों के बारे में मैंने आपको पूरी पूरी जानकारी दी है। यानी इनकी बुआई के सही समय की बात करूँ तो अक्टूबर के आखिरी सप्ताह से लेकर के नवंबर के आखिरी सप्ताह तक यदि आप इनमें से किसी भी एक किस्म का चयन करते हैं तो आपको ये काफ़ी अच्छा और शानदार पैदावार निकाल करके देगी। यदि बीज दर की बात करूं तो यदि आप अगेती बुआई इन किस्मों की करते हैं तो 40 से लेकर 45 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बीज की आवश्यकता पड़ेगी। और यदि आप थोड़ी सी लेट बुआई करते हैं, पिछेती बुआई करते हैं, तो आपको लगभग 50 से लेकर 55 किलोग्राम प्रति एकड़ तक बीज की आवश्यकता पड़ सकती है। तो इस तरीके से किसान भाई आप लेकर के इन किस्मों की, इन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं और एक अच्छा पैदावार आप अपने खेत से निकाल सकते हैं। उम्मीद है मेरी ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।